दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं Kinds of Noun को डिस्कस करने वाली हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इन फाइव नाउन्स को आइडेंटिफाई करने में बहुत सारे कन्फ्यूज़न होता है, तो ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। Let's start. अब there are total five kinds of noun: proper noun, common noun, material noun, collective noun and abstract noun. Proper noun, noun words जो किसी पार्टिकुलर यानी कि कोई स्पेशल थिंग, प्लेस या पर्सन को एक्सप्रेस करता हो उसको ही हम लोग Proper Noun कह सकते हैं। या ये कह दे कि किसी पार्टिकुलर पर्सन, प्लेस या थिंग के नाम को ही Proper Noun कहते हैं। पार्टिकुलर याद रखना, पार्टिकुलर या स्पेशल, विशेष। ओके, तो इसके एग्जाम्पल्स की तरफ देखते हैं। राहुल एक पार्टिकुलर पर्सन का नाम है, तो ये भी Proper Noun के कैटेगरी में है। महाभारत एक पार्टिकुलर थिंग है, वस्तु है एक पार्टिकुलर, तो ये भी Proper Noun है। रामायणा, बैटल ऑफ प्लासी, कलकत्ता एक पार्टिकुलर प्लेस है। गंगा ये भी एक पार्टिकुलर थिंग है। और बहुत सारे हो सकते हैं, इसके अलावा भी मैंने कुछ एग्जांपल्स दिए हैं जिससे कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो। आशा करती हूँ कि मैं आपको Proper Noun का कॉन्सेप्ट जो है समझा सकी हूँ। अब Common Noun, Noun वर्ड्स जो किसी पार्टिकुलर जाति समूह को एक्सप्रेस करता हो। जाति समूह यानी कि several person, several things, several animals और सेवरल प्लेसेस। एग्जाम्पल्स देकर समझाती हूँ तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। एग्जाम्पल है मैन। मैन मतलब क्या होता है? आदमी। एक आदमी को सुनने से या देखने से हम लोग क्या समझते हैं कि दो हाथ होंगे, दो पाँव होंगे और नोज, आईज, लिप्स ये सब होंगे। तो ऐसे फिगर को देख के हम लोग समझ जाते हैं कि कोई मैन है। अब भले ही उसका नाम पता हो या ना हो, हम लोग उसको पहचानते हो या ना हो, बट वो जैसा क्रिएशन है उसका, उसे समझ में आ जा रहा है कि मैन है। अब वैसे अगर दो चार जन भी आ जाए तो भी हम लोग समझ जाएंगे मैन है, तो भी वो सब जो है मैन की कैटेगरी में ही आएगा। तो इसी को ही, इसी कॉन्सेप्ट को ही जाति कहते हैं। जात मतलब क्या होता है? मतलब बहुत सारा उसी टाइप का हो और एक ग्रुप बना हुआ हो तो हम लोग उसको एक जात बोल देते हैं। तो यही हुआ Common Noun का एग्जाम्पल। नेक्स्ट एग्जाम्पल है बॉय।
इसमें भी सिमिलरली एक छोटा लड़का हो, दो हाथ दो पाँव हो तो समझ जाते हैं कि ये एक लड़का ही होगा इसके क्रिएशन को देख के। भले इसका नाम पता हो या ना हो, बट हम लोग समझ जाते हैं ये एक बॉय है। तो कैसे पता चलता है? हम लोग को माइंड में ये रखा हुआ है कि ऐसा होगा तो इस जात का है, यानी कि बॉय के जात का है। ल-, थोड़ा सा लंबे बाल होंगे, थोड़े से छोटे बाल होंगे तो वो गर्ल में आ गई है। फिर अब रिवर, बहुत सारे रिवर फ्लो करते हैं जिसका हम लोग नाम भी नहीं जानते, फिर भी उसको कह देते हैं रिवर, क्योंकि हम लोग को माइंड में सेट हुआ है ये कि ऐसा रिवर अगर पानी जो फ्लो कर रहा है, फ्लो करते जा रहा है तो उसको हम लोग रिवर कहेंगे। अब जो पार्टिकुलरली अगर नाम दे दिया जाए जैसे कि गंगा, तो वो Proper Noun में हो गया। लेकिन अगर सिर्फ रिवर बोल रहा है तो वो हो गया Common Noun में, क्योंकि उसका कोई पार्टिकुलर नाम नहीं पता है। बस हम लोग जानते हैं कि ऐसा वाटर फ्लो करता है तो हम लोग इसको रिवर कहेंगे। काव, दुनिया में कितने सारे काउज हैं, लेकिन वैसा क्रिएशन अगर हम लोग देखते हैं तो समझ जाता है ये this is the cow. Black cow होगा तभी भी काव, अगर ब्राउन होगी तभी भी काव, वाइट होगा तभी भी cow. City, animal, state, road, day, month, book etcetera. और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैंने कुछ कलेक्टिव दिए हैं, ध्यान से सुनिएगा और मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करूँगी और मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में बताने की कोशिश करूँगी। अब Material Noun क्या है? Noun वर्ड्स जिसको हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, सिर्फ माप सकते हैं या तौल सकते हैं, मतलब उसको गिन नहीं सकते हैं, सिर्फ मापेंगे यानी कि वज़न करेंगे और तौलेंगे। एग्जाम्पल्स की तरफ देखते हैं। Water, oil, silver, gold, rice, wheat, coal, milk, sugar, salt etcetera. ये सारे जो अभी मैंने एग्जाम्पल दिए हैं किसी को भी आप काउंट नहीं कर सक-, कर सकते हैं, सिर्फ तौल सकते हैं या माप सकते हैं। कोल, मिल्क, शुगर, राइस किसी को भी नहीं काउंट कर सकते हैं, गोल्ड किसी को भी नहीं, सिर्फ तौल सकते हैं या माप सकते हैं। तो ये सब जो है Material Noun के एग्जाम्पल्स हैं। Collective Noun, Noun वर्ड्स जो कुछ व्यक्ति या वस्तुओं के ग्रुप को इंडिकेट करेगा तो हम लोग उसको Collective Noun कहेंगे। याद रखना, कुछ व्यक्तियों के ग्रुप, कुछ वस्तुओं के ग्रुप, ये दोनों याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम्पल देखो, क्लियर हो जाएगा। क्लास, आर्मी, टीचर, क्लास, आर्मी और टीचर, मतलब क्लास जो कैसे बना होता है, कुछ स्टूडेंट्स को लेकर एक क्लास बना होता है, क्योंकि क्लास तो बहुत सारे होते हैं ना, एक क्लास नाइन ए, एक क्लास नाइन बी, एक क्लास नाइन सी, एक क्लास टेन ए, एक क्लास टेन बी, एक क्लास टेन सी, तो सब में कुछ कुछ स्टूडेंट होता है, तो सब क्लास सबको मिलाकर थोड़ी ना क्लास बोल देते हैं, सबको तो क्लासेस बोलते हैं। एक ठो को अगर हम ले नाइन ए को चलो लेते हैं तो उसमें कुछ स्टूडेंट ढुका हुआ है, कुछ स्टूडेंट हैं वहाँ पे, तो उसको ही नाइन ए को बोलेंगे क्लास, क्योंकि वो कुछ स्टूडेंट्स का ग्रुप है। दुनिया में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, ज़रूरी नहीं है वो एक ही इंस्टीट्यूशन में ढुका हो या एक ही एक क्लास में ढुका हो, सबका क्लास अलग अलग होता है, सबका इंस्टीट्यूशन अलग अलग होता है। तो कुछ स्टूडेंट के ग्रुप को ही अगर एक साथ रखें तो क्लास बन जाता है, और इस क्लास जो है ये एग्जाम्पल है Collective Noun का। In the same way army, army भी कुछ सोल्जर्स के ग्रुप होते हैं, बने हुए होते हैं, उसको ही आर्मी बोलेंगे। टीचर भी कुछ टीचर्स के ग्रुप होते हैं, तो हम लोग उस कैटेगरी के किसी भी उस तरह के क्रिएशन को देख लेते हैं तो समझ जाता है कि ये उसी ग्रुप का मेंबर है, यानी कि टीचर है। अब आता है Abstract Noun की तरफ। Noun वर्ड जो किसी पर्सन या थिंग के क्वालिटी, दोष, पोजीशन या हैबिट्स को एक्सप्रेस करे तो हम लोग उसको Abstract Noun कहेंगे। सिंपल वर्ड में वो Noun वर्ड जो किसी के क्वालिटी को या नेचर को एक्सप्रेस करता हो, इमोशन को एक्सप्रेस करता हो, फीलिंग को एक्सप्रेस करता हो, ओके, तो उसे हम लोग Abstract Noun कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल हेल्थ, ये एक स्टेट है पर्सन का। ऑनेस्टी, ये एक क्वालिटी है जो गुण में आता है। काइंडनेस एंड गुडनेस भी क्वालिटी है। चाइल्डहुड, डेथ, ये सब भी स्टेट है, स्टेट ऑफ अ पर्सन है। वर्क, सर्विस, ये दोनों जो है एक्शन की कैटेगरी में आता है। और यूथ जो है वो भी एक स्टेट ऑफ अ मैन है, एंड एक्सेट्रा। ये सब जो अभी मैंने एग्जाम्पल दिए हैं ये सब जो है एब्स्ट्रैक्ट कैटेगरी में आता है, यानी कि एक भाव है जिसको हम लोग देख नहीं सकते हैं, सिर्फ फील कर सकते हैं और उसको एक्सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। और ये सारा एग्जाम्पल जो है क्वालिटी है, कुछ कुछ एक्शन है और कुछ स्टेट ऑफ अ मैन है और थिंग है, तो इसीलिए ये सभी जो है Abstract Noun के एग्जाम्पल है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। See you on the next video. Thanks for watching.